हेलो फ्रेंड, मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ देसी तरीके से Egg Fried Rice. इस Egg Fried Rice को मैंने Brown Basmati Rice से बनाया है, जो कि सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। चलिए तो हम इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 120 ग्राम Brown Basmati Rice लिया है। Brown Basmati Rice भी नॉर्मल चावल की तरह ही होता है, लेकिन इसका रंग थोड़ा सा ब्राउन होता है और इसे पकाने में तीन चार मिनट का टाइम ज़्यादा लगता है। इसे पकाने के 20 मिनट पहले आप इसे दो तीन बार पानी से धोकर पानी डालकर रख दें। फ्लेम को ऑन कर लें और Brown Basmati Rice को थोड़ा पानी डालकर पकने के लिए रख दें। इसे मैंने 20 मिनट पहले ही धोकर रख लिया था। इसमें आधी चमची से थोड़ा कम नमक मिला लें। अब इसे थोड़ा सा खुला रखकर कवर कर दें। इस समय फ्लेम को हाई रखें। उबाल आने के बाद फ्लेम को मीडियम कर लें। चावल के सॉफ्ट होने तक इसे पकने दें। Brown Basmati Rice को पकते हुए 10 मिनट हो चुके हैं। एक बार मैंने इसे बीच में भी चला लिया था। चावल को चेक करके देख लें, ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। इस समय फ्लेम को ऑफ कर दें। चावल का पानी छान लें और इसे अभी एक साइड में रख लें। फ्लेम को ऑन कर लें और इस पर कढ़ाई को रख दें। कढ़ाई को थोड़ा गर्म होने दें। कढ़ाई जब गर्म हो जाए तो इसमें एक बड़ा चम्मच तेल डाल दें और एक चमची घी मिला लें। आप चाहें तो सिर्फ घी में भी फ्राई कर सकती हैं। यहाँ पे मैंने एक medium size प्याज को इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लिया है और दो piece हरी मिर्च को भी दो हिस्से में कट कर लिया है। इन सभी चीज़ों को तेल में डाल दें। थोड़ा चला लें इसे। एक piece Capsicum को भी मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। Capsicum को भी प्याज के साथ फ्राई कर लें। इसी समय इसमें एक चमची अदरक को छोटे टुकड़ों में काट कर मिला लें। मीडियम फ्लेम पर इसे दो तीन मिनट तक फ्राई कर लें। Capsicum और प्याज को हमें थोड़ा सॉफ्ट होने तक पकाना है। दो piece अंडे में थोड़ा सा नमक मिलाकर इसे अच्छी तरह से फेंट लें। फेंटने के बाद इसे अभी एक साइड में रख लें।
Capsicum और प्याज थोड़ा फ्राई हो चुके हैं। इनका रंग भी हल्का हल्का चेंज हो गया है। तो इन दोनों चीज़ों को कढ़ाई के साइड में कर लें। आप देख सकती हैं तेल भी थोड़ा बचा हुआ है तो इसी में हम अंडे को फ्राई कर लेंगे। फेंटे हुए अंडे को इसमें डाल दें। आप चाहें तो Capsicum और प्याज को निकालने के बाद भी अंडे को फ्राई कर सकती हैं। मैं इसी में कर ले रही हूँ। अंडे को बराबर से चलाते हुए इसके ड्राई होने तक पका लें। इस तरह से चलाते हुए अंडे के छोटे छोटे पीस भी करती जाएँ। अब सभी चीज़ों को एक साथ मिक्स कर लें। एक चौथाई चमची काली मिर्च पाउडर मिला लें। मिक्स कर लें इसे। अब पके हुए Brown basmati rice को भी इसमें मिला लें। सभी चीज़ों को मिलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लें। इसी समय इसमें एक चमची नींबू का रस मिला लें। फिर से एक बार इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद फ्लेम को ऑफ़ कर लें। गर्मा गर्म फ्राइड राइस को सर्व कर लें। इतने फ्राइड राइस को हम एक लोगों को सर्व कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Okay, bye.